Hello students, यह वीडियो क्लास टेंथ के छात्रों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है जो मैट्रिक परीक्षा दो हज़ार इक्कीस की तैयारी कर रहे हैं। छात्रों, इस वीडियो में मैं झारखंड एकेडमिक काउंसिल रांची द्वारा जारी किए गए विज्ञान अर्थात साइंस विषय के मॉडल क्वेश्चन के objective question, fill in the blanks, लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों का उत्तर बहुत ही आसान तरीके से बताने वाला हूं। छात्रों, इस वीडियो में मैं सबसे पहले विज्ञान के ग्रुप बी अर्थात जीव विज्ञान बायोलॉजी के सभी प्रश्नों का उत्तर बताने वाला हूं। इस वीडियो से क्लास टेंथ के छात्रों को बहुत लाभ होगा, इसीलिए सभी छात्र इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। तो छात्रों, ये है झारखंड एकेडमिक काउंसिल रांची द्वारा जारी किया गया प्रश्न पत्र विज्ञान का है और इसमें हम लोग ग्रुप बी के जीव विज्ञान के प्रश्नों को सबसे पहले हल करेंगे। और इसमें हम लोग सबसे पहले देखते हैं ऑब्जेक्टिव प्रश्न। तो इसमें पहला प्रश्न है, यानी कि ग्रुप बी में उन्नीसवां जो प्रश्न है वह है, मनुष्य में वृक्क एक तंत्र का भाग है जो संबंधित है। और इसमें ऑप्शन दिया हुआ है क में पोषण, ख में शोषण, ग में उत्सर्जन और घ में परिवहन। छात्रों, इसका जो सही उत्तर होगा वो उत्सर्जन होगा। मनुष्य में वृक्क एक उत्सर्जन तंत्र है। अगला प्रश्न है दूसरा, स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है। आ, क में कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल, ख क्लोरोफिल, ग सूर्य प्रकाश और घ उपरोक्त सभी। छात्रों, इसका जो उत्तर होगा उपरोक्त सभी होगा। स्वपोषी पोषण अर्थात पेड़ पौधे जो होते हैं वो स्वपोषी होते हैं और उसे पोषण करने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल, क्लोरोफिल और सूर्य का प्रकाश, इन चारों चीजों की आवश्यकता पड़ती है। अतः इसका उत्तर होगा उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है तीसरा, पादप में जाइलम उत्तरदायी है। ऑप्शन दिया हुआ है क में जल का वहन, ख में भोजन का वहन, ग में अमीनो अम्ल का वहन, घ में ऑक्सीजन का वहन। तो इसका सही उत्तर होगा जल का वहन। अगला प्रश्न है चौथा में, निम्न में से कौन मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? और ऑप्शन दिया हुआ है क में अंडाशय, ख में गर्भाशय, ग में शुक्रवाहिका, घ में डिंबवाहिनी। और इसका सही उत्तर होगा शुक्रवाहिका ग। छात्रों, क जो है अंडाशय, ख गर्भाशय और घ डिंबवाहिनी, ये तीनों मादा जनन तंत्र का भाग है। और इसमें ग जो है शुक्रवाहिका, यह मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है, अर्थात इसका उत्तर ग होगा शुक्रवाहिका।
अगला प्रश्न है पांचवा, उड़हुल किस प्रकार का पुष्प है? क द्विलिंगी, ख एकलिंगी, ग दोनों और घ इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर होगा क द्विलिंगी। आगे हम लोग देखते हैं खाली स्थान को भरें, फिल इन the blanks. और इसमें प्रश्न है, बीसवें नंबर का प्रश्न है, जिसमें खाली स्थान है और खाली स्थान जीवाश्म ईंधन के उदाहरण है। तो इसका उत्तर जो होगा वो होगा कोयला और पेट्रोलियम, मतलब कि खाली स्थान पर भरना है कोयला और पेट्रोलियम। अगला प्रश्न है, रक्त के कोई दो कार्य लिखें। और इसका आंसर है, रक्त के दो कार्य निम्नलिखित हैं। पहला, यह ऑक्सीजन और पोषक पदार्थों को सभी कोशिकाओं तक पहुंचाता है, अर्थात वाहक का कार्य करता है। दूसरा, शरीर से बाहर आने वाले रक्त को थक्का बना देता है, जिससे रक्त का बहाव रुक जाता है। तीसरा, ये शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता के लिए कोशिका एवं एंटीबॉडीज का निर्माण करता है। बाईसवां प्रश्न है, दो ऐसे जंतुओं का नाम लिखिए जिसमें बाह्य निषेचन होता है। और इसका उत्तर होगा मेढक और मछली। अगला प्रश्न है तेईसवां प्रश्न, धूम्रपान स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है, कैसे? इसका उत्तर है, धूम्रपान करने से श्वास नली में मौजूद सिलिया नष्ट हो जाती है। सिलिया वायु में मौजूद रोगाणु, धूल और अन्य हानिकारक कणों को हटाने में मदद करती है। धूम्रपान के कारण ये सभी हानिकारक पदार्थ फेफड़ों में प्रवेश कर संक्रमित कर खांसी उत्पन्न करता है। कभी-कभी ये कैंसर का भी रूप ले लेती है। अतः धूम्रपान स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। चौबीसवां प्रश्न है, लैंगिक जनन के कोई दो लाभ लिखें। इसका उत्तर है, लैंगिक जनन के दो लाभ हैं। पहला, लैंगिक जनन से उत्पन्न नए जीव में आनुवांशिक विभिन्नता उत्पन्न होती है। दूसरा, लैंगिक जनन से उत्पन्न नए जीव पर्यावरण में हुए परिवर्तन के प्रति जल्दी अनुकूलित होते हैं। तीसरा, इससे नई प्रजातियां उत्पन्न होती है। पच्चीसवां प्रश्न है, स्वयंपोषी तथा विषमपोषी पोषण में कोई चार अंतर लिखें। और स्वयंपोषी पोषण और विषमपोषी पोषण में जो चार अंतर है वो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं। इसमें पहला है पोषण की वह प्रक्रिया जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं तैयार करे, और विषमपोषी पोषण में पोषण के लिए जीव दूसरे पर प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से निर्भर रहे, उसे विषमपोषी पोषण कहते हैं।
दूसरा है उदाहरण हरे पेड़ पौधे, कुछ एक कोशिकीय जीव जंतु जैसे कि बैक्टीरिया। और इसमें दूसरा है उदाहरण जंतु जगत के सभी सदस्य। और तीसरा पॉइंट है, तीसरा अंतर है, यह सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदल देती है। और इसमें तीसरा है कि ये ऐसा नहीं कर पाते हैं। और चौथा अंतर है, इसमें क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है और विषमपोषी पोषण में क्लोरोप्लास्ट नहीं पाया जाता है, अतः ये भोजन का निर्माण स्वयं नहीं कर पाते हैं। छब्बीसवां प्रश्न है, दिए गए चित्र में पहला और दूसरा को नामांकित करें तथा दूसरा के कोई दो कार्य लिखें। तो इसका उत्तर है पहला अंडाशय और दूसरा अंडवाहिनी या फिर अंडवाहिका। और इसमें अंडवाहिनी के जो दो कार्य हैं वह है पहला अंडकोशिका को गर्भाशय तक पहुंचाता है, दूसरा निषेचन की प्रक्रिया अंडवाहिका में ही होता है। सत्ताईसवां प्रश्न है, मानव उत्सर्जन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए। और इस प्रश्न का उत्तर यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं मानव उत्सर्जन तंत्र, जिसमें इस तरह के चित्र बनाने होंगे। और इसमें ये वृक्क है, ये मूत्रवाहिनी है, ये मूत्राशय है, ये मूत्र मार्ग है और ये मूत्र रंध्र है। छात्रों इसी में एक अथवा के प्रश्न भी रहेंगे और इस मॉडल क्वेश्चन पेपर में जो अथवा के जो प्रश्न है वह है आनुवंशिकी का मानव कल्याण से क्या संबंध है। और इसका उत्तर है आनुवंशिकी का मानव कल्याण से संबंध। आनुवंशिकी के विषय में सर्वप्रथम जॉर्ज ग्रेगर मेंडल ने बताया था आनुवंशिकी का मानव कल्याण से बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका है। मनुष्य में गुणसूत्र संख्या में परिवर्तन से विभिन्न प्रकार का जानलेवा बीमारी उत्पन्न होता है। आनुवंशिकी के द्वारा ऐसे गुणसूत्र का पता कर इलाज किया जाता है। आर डी एन ए तकनीक द्वारा विभिन्न हार्मोन जैसे इंसुलिन, वृद्धि हार्मोन, हेपेटाइटिस बी का टीका इत्यादि का निर्माण किया गया है या फिर किया जाता है, जो मनुष्य के कल्याण से ही संबंधित है और मनुष्य के कल्याण में ही उपयोगी है। इससे आनुवंशिकी रूपांतरित जीव का निर्माण हो रहा है। इसके द्वारा पौधों में रोगाणु से लड़ने के लिए टॉक्सिन तैयार हो रहा है। तो छात्रों ये थे आपके विज्ञान के ग्रुप बी के यानी कि बायोलॉजी के प्रश्नों के उत्तर। छात्रों यह वीडियो बहुत लंबा हो जा रहा है, इसीलिए विज्ञान विषय के यानी कि ग्रुप ए के भौतिकी और रसायन शास्त्र के प्रश्नों का उत्तर मैं अगले वीडियो में बनाकर इसी यूट्यूब चैनल में अपलोड करूंगा। अतः हमारे आगे आने वाले वीडियो को देखने के लिए इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ इसके नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर लें और इस वीडियो को अपने दोस्तों, मित्रों या छात्रों को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि वह भी इस इन प्रश्नों के उत्तर से अवगत हो सकें और मैट्रिक परीक्षा में उसे भी अधिक से अधिक अंक प्राप्त हो सकें। तो छात्रों, जय हिंद, वंदे मातरम, thank you.